नमस्ते, गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज जो पाड़वा है, हिंदू नववर्ष की का पहला दिवस, सो हिंदू नववर्ष की सभी को हार्दिक शुभेच्छाएँ। आज के दिन हम meditation से आज का दिन शुरू करने वाले हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, वेरी सिग्निफिकेंट थिंग, क्योंकि एक श्लोक है bhagvadgita का, वो ऐसा है: सहजं कर्म कौन्तेय सदोषमपि न त्यजेत्, सर्वारंभा हि दोषेण धूमेनाग्निरिवावृताः। इसका विस्तृत मीनिंग ऐसा है कि हमारे मन के आंगन में भावनाओं का खेल चलता रहता है और इसके चलते हमारा हर कर्म, इतना कि हमारा कर्तव्य कर्म भी जो है, इसमें कुछ ना कुछ गलतियां हो जाती है। कहीं ना कहीं कंफ्यूजन क्रिएट होता है, कभी रिश्तों में दुख पैदा होता है, कभी ऑकवर्डनेस निर्माण होता है। लेकिन अगर आपका लक्ष्य, आपका ध्येय अगर आपके सामने क्लियर है, स्पष्ट है आपके मन में, तो फिर आप जो कर्म कर रहे हो वो करते रहिएगा। धीरे धीरे ये कर्म भी शुद्ध हो जाएगा। हाँ, लेकिन आपका जो ध्येय है वो शुद्ध होना चाहिए, वो आपके मन में क्लियर होना चाहिए। अभी इसी के साथ जुड़ी हुई एक छोटी सी स्टोरी है जो सब लोग जानते हैं, सर्वश्रुत कथा है ये, अकबर की और बीरबल की। कि एक बार ऐसे हुआ कि अकबर का और उनके बेगम का उनमें कुछ अनबन हो गई। तो अकबर ने कहा कि मुझे आप ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर, चौबीस घंटे के अंदर आप इस राज्य से चले जाना, और हाँ, आपको जो चीज़ पसंद है उसे आप लेकर जा सकते हैं। तो ऐसे कंफ्यूज्ड अवस्था में, ऐसे त्रस्त अवस्था में इस रानी ने बीरबल से पूछा कि मैंने क्या करना चाहिए। तो बीरबल ने उन्हें बताया, एक सलाह दी कि मैं जानता हूँ कि आपका जो सम्मान है इसके ऊपर घाव हुआ है इस पूरे इंसिडेंस में, इस इवेंट में, इसलिए आप क्रोधित भी है, आप दुखी भी है, लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि आप राजा से प्यार करती है, सो आपको ये जो रिश्ता है इसे भी निभाना है, और ये अगर आपका रिश्ता निभाने का जो उद्देश्य है वो अगर क्लियर है तो आप राजा को जब वो सोए हैं तब उनको यहाँ से लेकर जाइए आपके मायके में। और आगे क्या हुआ ये आप सभी लोग जानते हैं। हमारे जीवन में भी ऐसे बहुत से रिश्ते हैं, ऐसे बहुत से लोग हैं, ऐसे बहुत से इवेंट्स हैं जहां पर कर्म करते हुए हम कंफ्यूज हो सकते हैं, हमारा कर्म चाहे थोड़ा सा किसी को दुख पहुँचाने वाला हो सकता है, किसी को कभी ऑकवर्ड हो सकता है, फिर भी अगर आपको इन रिश्तों को निभाना है, अगर आपको इन जो प्यार है रिश्तों में इन्हें संभालना है, तो आपको ये कर्म को शुद्ध करते हुए जाना चाहिए। अगर आपका उद्देश्य, आपका ध्येय क्लियर है कि मुझे रिश्ते निभाने हैं, मुझे रिश्तों अ, अ, की जिम्मेदारी लेनी है, ना कि केवल निभाने हैं, रिश्तों की जिम्मेदारी मुझे लेनी है, तभी आप ये कर्म कर पाओगे। और आपका जो लक्ष्य है, अगर आप ये कर्म करते हो तो धीरे धीरे आपको ये भी समझ में आएगा कि आपका सबसे अहम रिश्ता जो है हमारे जिंदगी में, जिसकी जिम्मेदारी हमने लेनी चाहिए, वो है हमारा, हमारे आत्मा के प्रति, हमारे चैतन्य के प्रति जो रिश्ता है वो सबसे अहम है। और उसकी जिम्मेदारी लेना, उसे समझना, उसकी तरफ जाना, ये हमारे जीवन का सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण कर्म होना चाहिए। अगर ये इंटेंशन, ये ध्येय अगर आपका क्लियर है तो धीरे-धीरे आपके सभी कर्म जो है वो शुद्ध होने लगेंगे। और इसे करने के लिए, जैसे हमारे हिंदू संस्कृति में बहुत से त्योहार हैं, जैसे मकर संक्रांति है जहाँ पर आप रिश्तों को निभाने की कोशिश करते हैं, होली है, आज का जो पाड़वा है वो है, यहाँ पर हम रिश्तों को सुधारने की, रिश्तों को बल देने की हम कोशिश करते हैं कर्मों से। लेकिन अगर हमारा जो आत्मा के साथ, चैतन्य के साथ जो रिश्ता है, उसे अगर आपको दृढ़ करना है, क्योंकि वो अगर दृढ़ हो गया तो बाकी रिश्तों को संभालना तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। तो वहाँ तक पहुँचने के लिए साधना, ध्यान, यही एक उपाय है जो आपको इस ध्येय के बारे में हमेशा क्लैरिटी देता रहेगा और वहाँ तक आपको पहुंचाएगा भी। कोई भी चीजें दुनिया की, चाहे आपका दुख हो, चाहे आपके बारे में गॉसिप हो, चाहे आपकी निंदा हो, चाहे आपकी स्तुति हो, प्रशंसा हो, कुछ भी चीज आपको आपके ध्येय की तरफ जाने से रोक नहीं पाएगी। और ऐसी साधना करने के लिए पाड़वा एक बहुत ही औचित्यपूर्ण ओकेजन है। तो हम आज साधना के साथ पाड़वा मनाएँगे। सब लोग अभी meditation के लिए तैयार हो जाइएगा। आँखें बंद कर लीजिए, रिलैक्स कर दीजिए खुद को।
आराम की स्थिति में बैठिए, पीठ को सपोर्ट लेकर बैठिए। Relax your feet, legs and thighs. पैरों को, थाइस को और लेग्स को रिलैक्स करें। सभी मसल्स रिलैक्स कर दें यहाँ के। आपके पीठ को रिलैक्स करें। अपनी गर्दन को रिलैक्स करें। गर्दन को रिलैक्स करने के लिए सांस लेते हुए मन को केंद्रित करें अपने गर्दन पर और सांस छोड़ते हुए मन को केंद्रित करें अपने नाक के बाजुओं पे। उसी प्रकार अपने सर को रिलैक्स करें। सांस लेते हुए मन को केंद्रित करें अपने तालू पर और सांस छोड़ते हुए मन को केंद्रित करें अपने नाक के बाजुओं पर। उसी प्रकार अपने चेहरे को और आंखों को रिलैक्स करें। सांस लेते हुए मन को केंद्रित करें आंखों पर, सांस छोड़ते हुए over the sides of your nose.
पाँच या छह रिलैक्स्ड ब्रेथ्स लीजिए और बंद आंखों से अपने कॉलर बोन्स की तरफ देखते रहिएगा पूरे समय। अब अपने मन को रिलैक्स करें। मन को रिलैक्स करने के लिए मन में जो विचार उत्पन्न हो रहे हैं और प्रवाहित हो रहे हैं, सभी के साक्षी बने। विटनेस योर थॉट्स, अर्थात जो भी विचार आपके मन में उत्पन्न हो रहा है, चाहे वो प्लेजेंट हो या अनप्लेजेंट हो, उसे ओके कहे with the sense of gratitude, कृतज्ञता के साथ उसे ओके कहिए। जो प्लेजेंट थॉट है उसके साथ जो इवेंट्स जुड़े हुए हैं उसके लिए यूनिवर्स के प्रति धन्यवाद दे और कहें okay, be grateful towards the universe. और जो अनप्लेजेंट थॉट्स है उसके साथ जो इवेंट्स जुड़े हुए हैं, ये इवेंट्स, ये प्रसंग मेरे लिए योग्य है, इस विश्वास के साथ यूनिवर्स को धन्यवाद दे, be grateful towards universe. तो सभी विचारों को, इमोशंस को ओके कहे with the sense of gratitude, कृतज्ञता के साथ ओके कहना है।
धीरे धीरे मन को केंद्रित करें अपने नाक पर और सांस की जो मूवमेंट है उसे ऑब्जर्व करें। इसके बारे में जागरूक हो जाए कि सांस लेते हुए हवा नाक द्वारा शरीर में प्रवेश कर रही है, सांस छोड़ते हुए नाक द्वारा हवा शरीर का त्याग कर रही है। केवल आपको जागरूक होना है। बीच में अगर थकान सी लगे तो चार पांच आरामदायी सांस ले और वापस ब्रेथ के मूवमेंट को ऑब्जर्व करें। पूरे समय आंखों से अपनी कॉलर बोन्स की तरफ देखें। इसके लिए अगर आपको आसानी चाहिए तो थोड़ी सी गर्दन को झुकाएं, गर्दन को थोड़ा झुकाएं, फ्लेक्स कर दें। Observe the movements और the movement of your breath. अब धीरे धीरे मन को केंद्रित करें, सांस लेते हुए अपने नाक पर, उसके बाद अपने गले पर और उसके बाद अपने हृदय पर, और सांस छोड़ते हुए इन द रिवर्स सीक्वेंस, मतलब पहले हृदय पर, उसके बाद कंठ पर और उसके बाद नाक पर। सांसें आरामदायी ही रखनी है, रखें। डीप ब्रीदिंग न करें, ब्रेथ होल्डिंग न करें। आपका मन केंद्रित होता है हृदय पर, तब तक सांस आगे जाएगी, आपके लंग्स में जाने दीजिए, सांस को रोक के नहीं रखना है। जब तक आपका मन वापस केंद्रित होता है नाक पर, तब तक हवा या फिर सांस अवकाश में जाएगी। ठीक है, सांस को रोक के मत रखिएगा।
मन को केंद्रित करें। सांस लेते समय नाक पर, कंठ पर, हृदय पर। सांस छोड़ते हुए रिवर्स सीक्वेंस में हृदय, कंठ और नाक। बीच में थकान सी लगे तो चार पाँच आरामदायी सांस ले और वापस मन को केंद्रित करें तीन पॉइंट्स पर, सांस लेते हुए और सांस छोड़ते हुए। पूरे समय आपकी आँखों से नीचे देखते रहे, आपके कॉलर बोन्स की तरफ या फिर अपने हृदय की तरफ। धीरे धीरे इसके बारे में जागरूक हो जाए कि जो सांस आप ले रहे हो, जो सांस आप छोड़ रहे हो नाक से, वो आपके नाक को स्पर्श नहीं कर रही है। धीरे धीरे मन को केंद्रित करें अपने दो भुवाओं के बीच। इसके बारे में जागरूक हो जाए कि इस स्थान से आपके शरीर में सुनहरी लहरें या फिर सुनहरा लाइट प्रवेश कर रहा है।
Feel the golden light flowing in your eyes, nose, lips and your chin. सुनहरी किरणें प्रवाहित हो रही है आपके फोरहेड में, माथे में, आंखों में, नाक में, आपके होठों में और चिन में। सुनहरी किरणें आपके गालों में और कानों में प्रवाहित हो रही है, उसकी तरफ ध्यान दें। Feel the energy flowing in your brain. आपके ब्रेन में एनर्जी प्रवाहित हो रही है, उसकी तरफ ध्यान दें। ब्रेन का ऊपरी हिस्सा जो आपके फोरहेड के पीछे है, ब्रेन का मझला हिस्सा जो नाक के पीछे है, ब्रेन का निचला हिस्सा जो आपके लिप्स के या फिर माउथ के पीछे है। सांसें आरामदायी रखें। बंद आंखों से नीचे देखते रहें अपने कॉलर बोन्स की तरफ। सभी विचारों को ओके कहें with the sense of gratitude, और चैतन्य का प्रवाह, गोल्डन वाइब्रेशंस का प्रवाह जो हो रहा है आपके क्राउन में, आपके चेहरे में, उसकी तरफ ध्यान देते रहे, उसके बारे में जागरूकता कायम रखें।
वेरी गुड। धीरे धीरे मन को केंद्रित करें अपने हृदय पर। सुनहरी किरणें, सुनहरे वाइब्रेशंस आपके हृदय में प्रवाहित हो रहे हैं, उसके बारे में जागरूक हो जाए। धीरे धीरे मन को केंद्रित करें अपने नाभि पर, नावल पर। Concentrate your mind over your navel. सुनहरी किरणें, लहरें आपके नाभि में प्रवाहित हो रही है, उसकी तरफ ध्यान दें। Very good. धीरे धीरे मन को केंद्रित करें अपने लोअर बैक पर, पीठ के निचले हिस्से पर। वहां सुनहरी किरणें प्रवाहित हो रही हैं, उसके बारे में जागरूक हो जाए।
चैतन्य का प्रवाह आपके पूरे स्पाइन में हो रहा है, नीचे से ऊपर, उसके तरफ ध्यान दे, उसके बारे में जागरूक हो जाए। पूरे समय साँसें आरामदायी रखने रखें, बंद आंखों से नीचे देखते रहें और चैतन्य के प्रवाह के बारे में सतर्कता कायम रखें। एनर्जी का प्रवाह आपके सोल्स में हो रहा है, उसकी तरफ ध्यान दे। Become aware that energy is flowing, the golden light is flowing in the soles of your feet. पूरे शरीर में, आपके क्राउन में, चेहरे में, हृदय में, नाभि में, पीठ में, पैरों में सुनहरी किरणें प्रवाहित हो रही है, उसकी तरफ जागरूक हो जाए, उसके बारे में ध्यान दें, महसूस करें और जागरूक रहे इस प्रवाह के बारे में, चैतन्य के प्रवाह के बारे में। अब धीरे-धीरे इसके बारे में जागरूक हो जाए कि ये सुनहरी किरणें जो आपके शरीर में प्रवाहित हो रही हैं, ये आपके शरीर के आजू-बाजू में जो अवकाश है उसके साथ एकरूप हो रही है।
Become aware the golden light which is flowing in your body is becoming one with the space around your body. शरीर अस्तित्व में नहीं है, केवल अवकाश है और अवकाश में केवल चैतन्य है, गोल्डन वाइब्रेशंस है। धीरे धीरे अपने सांस के बारे में जागरूक हो जाए, जो कि इस ब्रह्मांड से आपके शरीर में प्रवेश कर रही है, आपके शरीर को रूप दे रही है। आपके शरीर को साँसें फॉर्म दे रही है, इसके बारे में जागरूक हो जाए। अब मन को केंद्रित करें दो भुवाओं के बीच और इस सतर्कता से कि मैं चैतन्य हूं, मन में कहे, मुझे मेरे चैतन्य के साथ जो रिश्ता है उसे जानना है और उसे निभाना है, उसे दृढ़ करना है।
और इसके दृढ़ होते हुए मेरे मित्रों के साथ, परिवार के साथ, मेरे सहयोगियों के साथ जो मेरा रिश्ता है उन्हें भी मुझे निभाना है और ये जिम्मेदारी मैं स्वीकार कर रही हूँ। ब्रह्मांड की कृपा से ये शक्ति मुझे प्राप्त हुई है। Very good. धीरे धीरे हाथों को नमस्कार की स्थिति में रखें अपने सीने के पास। बंद आंखों से अपने मिडिल फिंगर्स के टिप्स को देखें। इन्हें देखते हुए धीरे धीरे आराम से आंखें खुले, प्रसन्नता से आंखें खुले। धन्यवाद।
पुनः एक बार सभी को Gudhi Padwa की, हिंदू नववर्ष की हार्दिक शुभेच्छाएँ।
आपको भी <clears throat> आपको भी।
Thank you so much, thank you.
आपका धन्यवाद है। सुबह सुबह में, नए साल की सुबह सुबह में आपने हमें सबको ध्यान करा दिया, आपका धन्यवाद है।
वही आज से यू नो इससे अच्छा अवसर नहीं हो सकता है। अगर किसी की साधना दृढ़ करनी है या फिर रुक गई है तो बूस्ट करने के लिए इससे अच्छा अवसर नहीं मिलेगा।
हम्म।
Yes everyone, thank you so much. किसी को कुछ कहना है तो अभी कह सकते हैं या फिर ग्रुप में लिख सकते हैं आप। अम, और thank you everyone and love you all.
Love you, love you, बेटा, love you.
You ma'am.
See you soon everyone.